हेलो अबरीबार, वोलकम बाट कि मोड़नामिक्स आज के इस वीडियो में मैं बात करूँगा इंडिया की बेस्ट कार अंडर 10 लाग रुपीज और यह सभी कार हैश बैक सेग्मेंट से होगी तो यह वीडियो कुछ ऐसी होगी के कौन सी कार होगी आपके लिए परफेक्ट तो मेरा नाम है वराज मोड़नामिक्स इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो हमारी इस लिस्ट में जिस कार ने 10 पोजिशन पे जगे बनाई है वो पिछली 15 साल से इंडिया की बेस्ट सेलिंग कार के लिस्ट में जगे बना रही है और इस कार की अब तक 38 लाग से जादा यूनिट्स बिक चुकी है ये कार है मारती सुजू की ओल्टो इस कार में आपको आर्टो सीसी का इंजिन मिलता है जो पेट्रोल और सी एंजी आप्शन के साथ आता है प्राइस केस आपसे इसमें आपको बहुत जादा फीचर और स्पेस तो नहीं मिलता है बट अगर आप एक कॉम्पैट कार की तलाश में है और अगर आपका बजेट बहुत जादा नहीं है तो ये कार आपके लिए अच्छा आप्शन हो जाती है जिसका स्टार्टिंग पेट्रोल वर्जिन का प्राइस 3.27 लैक है जो 4.28 लैक रूपीज तर जाता है लेकिन अगर आप लोग C&G वेरियंट के लिए जाना जाते है तो उसका स्टार्टिंग प्राइस 4.78 लैक रूपीज है और टॉप वेरिंग की कीमत 4.82 लैक रूपीज है तो हमारी नाइन कार इंडियन कंपनी की नहीं है बलकि अमेरिका की जाने मानी कंपनी फोड की है और इस कार का नाम है फ्रीस्टाइल फोड की ये कार हैश्वेक सार्टिंग में काफी पॉबलर है और इसमें आपको काफे सारे फीचर्स भी मिलते हैं जिसमें आपको दो तरीके के इंजिन मिल जाते हैं पहला इंजिन 1200 सिसी का है और दूसरा इंजिन 1500 सिसी का है Ford की car होने के वज़े से इस car की driving quality बहुत अच्छी है और ये car आपको petrol और diesel दोनों ही variant में मिलती है और वहीं अगर इस car के mileage की बात होती है तो आपको 18.5 km per liter से लेके 23.8 km per liter तक मिल सकता है अगर इस car के केविन की बात करते हैं तो आपको ये dual tone में black and chocolate करका आता है engine system, auto AC, rain sensing wipers, engine start shop button, six airbags और ये car साथ colors में आती है और Ford freestyle की शुवातिक गीमत 6.5 लाग रुपे है और अगर आपको इसका top variant लेना है तो आपको इसके लिए 9.34 लाग रुपीज देने पड़ेंगे तो हमारी अगली car अपनी safety के लिए जाने जाती है क्योंकि इस car को global uncap crash test में 5 की rating मिली थी और इस car का नाम है Tata Nexon इस car में आपको दो engine मिलते हैं पहला 1200cc का, दूसरा 1500cc का और ये car आपको petrol और diesel दोनों ही variant में मिलती है और आज की rate में Tata की सबसे अच्छी cars में से एक है और ये car एक premium hatchback ही है लेकिन एक car का look जो है ये आपको एक muscular SUV का मिलता है और इस car के new update में आपको new alloy wheels मिलते हैं और overall car का look भी काफी अच्छा हो गया है size में बड़ी होने की वज़े से इसके अंदर का space भी काफी बढ़ गया है और इसमें आपको काफी अच्छे features मिलते हैं जैसे fast mobile charging, rain sensing wipers, cruise control यही नहीं बलकि आपको इस car में sun roof भी मिलती है और इस car की एक अच्छी चीज है कि इस car में manual और automatic दोनों ही options आते हैं लेकिन आपको data नक्सान खरीदने के time में confusion भी हो सकती है क्योंकि data ने इसमें 14 variants निकाल दी है जिसमें 7 petrol की variant है और 7 diesel की variant है लेकिन अगर आप लोग का budget 10 lakh का ही है तो आपको इस car के 4 petrol variant मिलेंगे और अगर आपको डीजल खरीदना है तो आपको डीजल में सिर्फ इसका base variant ही मिलेगा लेकिन overall बात करें तो इस car का starting price 7.88 lakh का है और टॉप वीरिंगी कीमत 14.96 lakh रुबीज है हमारी 7th car एक compact और बहुत ही अलग look की car है और ये car हम इंडियन्स की फेवरेट कंपनी मारुतिश दूजुकी की है इस car का नाम है इगनिस इस car का look काफी appealing है इसमें आपको 1200cc का engine मिलता है जो manual और automatic transmission के साथ आता है और इस गाड़ी की handling और mileage भी अच्छा है और इस car में आपको वो सभी features मिलते हैं जो आपको एक premium hatchback में मिलते हैं जैसे 7 inch का touchscreen infotainment system जो apple car play और android auto compatible है साथ ही आपको automatic climate control keyless entry engine start stop button और बहुत कुछ ये car आपको 9 colors में मिलती है और इस car का boot space भी काफी अच्छा है जो कि 260 liters का है और इस car की शुरुवाती कीमत 5.42 lakh rupees है और top waiting कीमत 8.9 lakh rupees है लेकिन इस car की एक कमी है कि इतने पैसे देने के बाद भी आपको अंदर बहुत जादा space नहीं मिलता है और इतने price में आपको इससे बहुत अच्छे options मिल सकते है जो कि मैं आपको आगे बताने वाला हूँ अगर आप लोग एक अच्छे mileage वाली car की तलाश में है तो अगली car आपके लिए है तो ये car है Tata की Tiago ये एक stylish और अच्छी car है इसमें आपको 1200cc का engine मिलता है बाकी गालियों के मुकामले में इस गाली का mileage भी काफी अच्छा है ये car automatic और manual दोनों ही options में आती है इस car में new update किया गया है जिसमें आपको new front bumper, headlamps और new wheels मिलती है और एक अच्छा feature भी मिलता है जिसमें आपको fully digital infotainment system मिलता है इस car की overall performance में काफी अच्छी है लेकिन एक कमी है कि इस segment की बाकी car से इस car का boot space थोड़ा छोटा है और इस car का base model का price है 5.15 lakh रूपीज और top variant की कीमत है 7.47 lakh रूपीज तो हमारे list की अगली car कोई new car नहीं है बलकि 10 साल पहले launch हुई ये car है लेकिन इस car के शांदार looks और दंदार performance की वज़े से आज भी इस car ने हमारे इस list में जगे बना ली है तो ये car है German automaker Volkswagen की Polo इस car में आपको पहले engine के options काफी मिलते थे जैसे 1200, 1500, 1600 लेकिन अब आपको इस car का एक ही option मिलता है और वो है 1000cc का engine जो कि सिर्फ petrol engine में आता है लेकिन वो आपको manual और automatic दोनों के साथ वेल जाता है और इस car में आपको काफी सारे standard safety features भी मिलते हैं बलकि आपको इसमें साले engine का touch screen infotainment system भी मिलता है जो कि apple car play और android auto compatible भी है और इसमें आपको cruise control, drain sensing wiper के साथ साथ काफी सारे और भी features मिलते हैं लेकिन इस सभी features और performance को maintain करना आपके लिए थोड़ा सा महंगा हो सकता है क्योंकि Volkswagen की maintenance cost बाकी Indian cars के मुकाबले थोली जादा है लेकिन अगर आप लोग को अच्छी और सस्ती maintenance वाली car चाहिए तो आने वाली cars आपके लिए अच्छा option साबीत हो सकती है और Volkswagen Polo का starting price 6.5 lakh रुपीज है और इसका top model का नाम है Polo GT जो आपको 10.84 lakh रुपीज का मिलता है तो हमारी next car इस segment में बहुत ही अच्छी premium hatchback है जिसका नाम है Hyundai i20 i20 का new version भी बहुत जल्द launch होने वाला है जिसकी details मैंने आपको अपनी new video में दे दी है लेकिन अगर आपने वो वाली video नहीं देखी है तो आप एरे channel के i button में जाके Hyundai i20 2020 का detail review देख सकते हैं और इसका link मैं आपको description में भी दे दूँगा लेकिन अगर आप लोग बहुत जादा wait नहीं करना चाहते हैं तो आप लोग Hyundai i20 Elite version के लिए भी जा सकते हैं जिसको मैंने इस list में include किया है और इस car का बाहर से लुक काफी sleek है जिसमें आपको new LED DRLs, cascading grills भी मिलती है जो इस car को काफी अच्छा look देती है और इस car में आपको सभी premium feature मिलते हैं और आपको armrest, auto AC, keyless engine start stop button और new i20 2020 में आपको blue link जैसे technology भी मिल सकती है और इसमें आपको 3 variants मिलते हैं Magna, Sports और Asta और ये car आपको सिर्फ petrol option में ही मिलती है और इसका mileage 19.8 km per liter का है और इस car का starting price 7.38 lakh rupees है और top variant की कीमत 9.37 lakh rupees है तो आप चलते हैं अपने top 3 cars की तरफ और हमारे 3rd position पे जिस car ने जगे बनाई है उसका नाम है Maruti Suzuki Baleno अपने नाम पर बहुत सारे awards दर्ज कर लिये हैं और ये car इस segment की सबसे अच्छी family cars में से एक है जिसमें आपको सभी premium features मिलते हैं बहुत इच्छा space भी मिलता है Baleno में आपको 1260 का engine मिलता है जिसमें आपको manual और automatic दोनों का ही option मिलता है और इस car का exterior bold और stylish car का look देता है और इस car में आपको बहुत सारे safety standard features मिलते हैं जैसे dual airbags, ABS, EVD, ISOFIX child seat mounts and rear parking sensors और ये आपको सभी models के साथ मिलता है और शायर इसी वज़े से ये एक अच्छी value for money car है और इस car का mileage आपको 19 km से लेके 21 km तक मिल जाता है तो बलेनो ये कमाल का complete package है जिसका starting price 6.21 lakh रूपीज है और top period का price 10.2 lakh का है पर हमारी इस list की second position मिली है इंडियन हैश बैक segment की king, Maruti Suzuki Swift इस car को ऐसे ही king का खताब नहीं मिला है बलकि Maruti Suzuki के हिसाब से भी इंडिया की top 5 selling cars में पिछले 15 साल से जगे बना ही लेती है और आप लोग के जबरदस साथ की वज़े से इस car की लगभग 15 से 20,000 unit हर माईने बिग जाती है इस car में आपको 1200 से का engine मिलता है जिसका mileage 20 से 21 km पर लेटर का है और इस car की इतनी success पाने की शायद वज़े ये भी है कि इस car के looks को हमेशा Maruti Suzuki ने update किया है और ये car एक बहुत अच्छे budget में आपको अच्छे features भी दे देती है जैसे Indian starts of button, keyless entry, automatic climate control, rear parking sensors, Bluetooth connectivity और ये car आपको six color में available मिलती है और इस car का boot space भी काफी अच्छा है जिसमें आप अराम से अच्छा luggage carry भी कर सकते हैं और इतने अच्छे price range में आपको सभी features, अच्छी riding quality और space भी मिलता है तो Swift के शुरुआते कीमत 5.68 lakh rupees है जो 8.94 lakh rupees तक जाती है तो first car का नाम बताने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आप कोई video पसंद आई हो तो इस video को like करना बिल्कुल मत भूलिएगा तो जिस car ने first position पर जगे बनाई है वो है इंडिया की safest car Tata Ultras ये car बहुत पुरानी नहीं है बलकि हाल फिलाल January 2020 में ही launch होई थी इसके doors भी wings की तरह 90 degree पर open हो जाते हैं इसमें आपको 1200cc लेगे 1500cc तक का engine मिल जाता है सिर्फ यही नहीं बलकि Tata ने इसको hatchback segment की सबसे जादा mileage देने वाली car भी बताया है जिसमें आपको 19 km से लेके 25 km पर लिटर का mileage मिल जाता है इक कार कितने solid है यह तो आपको NCAP की rating से पता चली ही गिया होगा लेकिन इसके spacious cabin के साथ आपको काफे सारे अच्छी features भी मिल जाते हैं जिसमें आपको mileage भी बहुत अच्छा मिल सके तो आपके लिए यह best option है और अगर आप इस car का full detailed review देखना चाते हैं तो आप eye button में जाके देख सकते हैं या फिर आप इस वीडियो के description से भी link ले सकते हैं और Tata की इस premium hatchback का on road Delhi starting price 5.88 lakh रुपीज का है और इसका top variant की गीमत 10.61 lakh रुपीज है तो अगर आप कोई वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करिएगा और इस वीडियो को उन लोगों तक ज़रूर पहुंचा दीजेगा जो लोग future में car खरीनने का plan कर रहे हैं अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि इस चैनल पर आपको latest news, honest car and bike reviews, comparisons मिलते रहेंगे मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में Till then, drive safe, ride hard